देखिए जो अभी तक हिमाचल प्रदेश में जो बारिस हुई है पूरी प्रदेश में लगवग 0.7 mm के आसपास भी है और आम तरपर अक्टूबर के महिने में जो है लगवग 2-2.5 cm के आसपास रेंफॉल होती है तो ओवराल देखेंगे कि माइनस 97% है लेकिन आप देखें मांसून हम कभी डॉल होता है विन डारिक्शन में चेंजेज होते हैं तो हलाकि माइनस 97 बड़ा लगता है लेकिन अगर आप कॉंटिटरी वाइस देखेंगे तो 2 mm से 3 cm के इनफॉल होती है और सिफ जो रिलाइज हुई है 0.7 mm के रिलाइज हुई है तो जैसे धूप खिली हुई है अगले 5-7 दिनों तक हिमादपूरी माचल प्रेस मैं से धूप खिली रहेगी और बादल बहुत ही कम रहेंगे हमारे पास और जो तापमान है उसमें सबेरे असाम आपके पास थोड़ी सी गिरावट होगी और ठंड महसूस करेंगे और जो अधित्तम तापमान है वह लगबग 22-23 इंडिकेट सिम्ला जिली के आसपास बना रहेगा और जो नियुंतम तापमान है वह लगबग 10-11 इंडिकेट के आसपास सिम्ला के आसपास के डिस्टिक्स में बना रहेगा तो चुक्कि अभी कोई ऐसा वेस्टरें डिस्टरवेंस हमारे पास एफेक्ट नहीं किया हिमाचल प्रदेश में तो इतनी अभी सिग्निफिकन्ट एमाउंड में रेइनफॉल और स्नोफॉल कुछ रिपोर्ट नहीं हुआ है तो जो टमक्रेचर में घ्रावट होगी वह ग्रेज्वल ही हमारे पास धीमे धीमे करके ही आगामे दिन होगी बहुत झाल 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 झाल